आज हमें देखना है कि अगर ऐसा ही कुछ हमें चाहिए पर वो हमारा राउंड शेप में हो, सिलेंड्रिकल शेप में, तो हम कैसे क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए हमें फिर से फ्रेश एक कॉपी लेनी होगी। हम चलते हैं डॉक्यूमेंट में, एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे एंड यहाँ पर लाइट बॉक्स में जाना है एंड ये डॉग है, डबल क्लिक करेंगे। जब हमारा डॉग यहाँ पर आ जाएगा तो फिर हमें इसके ऊपर काम करना है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट। आज का ब्रश है B for brush, C for curve. जैसे ही हमने बी और सी फॉर कर्व जनरेट किया, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कर्व ट्यूब। तो ये भी देखो सेम वैसा ही वर्क करता है। देखिए यहाँ पर हम ड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ पर चलाएंगे, जैसे ही चलाएंगे इन ब्रशेस के पास अपने कर्व होते हैं। तो जैसे हमने चलाया देखो ये कर्व जनरेट कर रहा है, लेकिन कर्व के साथ में एक मेज भी दे रहा है। यहाँ पर देखते हैं चला के दोबारा से, ये देखिए, तो यहाँ पर हमने कर्व बनाया, कर्व के साथ में इसने एक मेज दिया, पर ये स्ट्रैप ब्रश की तरह रेक्टेंगुलर मेज नहीं दे रहा है, ये एक राउंड सिलेंड्रिकल मेज दे रहा है, इसीलिए इसका नाम है कर्व ट्यूब। तो हम इसका यूज़ करेंगे आज। तो देखते हैं हमने ये कर्व जनरेट कर लिया है। आ, अगर हमें इसको थोड़ा सा और बनाना है तो आप इसके पास जैसे ही जाएंगे, इस पॉइंट के पास में एक रेड कलर की आपको लाइन दिखेगी, जैसे दिखे आप क्लिक करके कर्व को कंटिन्यू कर देना। तो देखिए ये ट्यूब जो कर्व है ये और कंटिन्यू हो गया। नेक्स्ट आपको फिर से सेम करना है तो आप ऐसा कर सकते हो। तो छोटे छोटे कर्व को यूज़ करके हम ये ऐसा बना रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये मेस इसके अंदर घुस गई है। तो, तो जैसे हम इसको ड्रैग करेंगे थोड़ा सा ये कर्व जनरेट हो रहा है, और छोड़ेंगे तो देखो ये जो मेस जनरेट हो रही है cylindrical mesh, this is the tube. तो हम इसको फिर से अभी ड्रॉ करने वाले हैं। तो अभी इस बार ही हम यहाँ से ऐसा ड्रॉ करेंगे कुछ इस टाइप से। तो आप देखोगे जैसा जैसा कर्व बना है वैसा वैसा ये ट्यूब जनरेट हो गया। तो ये देखो काफ़ी बड़ा इसका रेडियस आ रहा है ट्यूब का। तो हम ये देखिए ब्रश का साइज़ एस फॉर साइज़ छोटा करते हैं एंड जैसे इसके कर्व के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो ट्यूब का साइज़ था वो भी हमारा छोटा हो गया है। तो अभी ये अंदर घुस रहा है, हम इसको बाहर निकाल सकते हैं ये इस टाइप से। ये बाद में हम इसको अरेंज भी कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। ये कुछ अंदर ही जा रहा है तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा बाहर लेके आएंगे। तो ये मॉडिफाई आप बाद में कर सकते हो। ये देखिए बाहर आ गया है। तो ये पॉइंट है इसके, इन पॉइंट से आप इसको ऐसा ड्रैग भी कर सकते हैं बॉडी के ऊपर, जिससे आप इसको प्लेस दे सकते हैं, प्लेसमेंट कर सकते हैं इसकी। ना अगेन इसको हम डिलीट करते हैं या अंडू कर लेते हैं। हमको इसका राउंड शेप चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, हमें राउंड शेप चाहिए। तो राउंड शेप लेट्स की इसके गले में एक राउंड पट्टा डालना है, तो हम क्लिक करेंगे और कर्व को बाहर ले जाएंगे मेस के बाहर। एंड जैसे ही कर्व मेस के बाहर होता है, यहाँ पर शिफ्ट बटन को प्रेस एंड होल्ड करेंगे, छोड़ देंगे। देखिए इसका राउंड शेप हमें मिल गया, एक पट्टा यहाँ पर पड़ गया, राइट। अब इस पट्टे को छोटा बड़ा साइज करना है इसका रेडियस, तो आप एस प्रेस करके ब्रश का साइज़ अगर आप छोटा करते हैं और फिर इस कर्व के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर बन जाएगा। आपको दूसरा बनाना है अगर, आप दूसरा भी इसी टाइप से बना सकते हैं। कर्व बाहर ले गए मेस के क्लिक करते हुए एंड शिफ्ट प्रेस किया एंड अगेन आप देखिए कि आप यहाँ पर ऐसा बहुत सारे ऐसे बना सकते हैं आप, काफ़ी सारे। तो लेट्स इसको थोड़ा सा हम मोटा करना चाहते हैं तो एस प्रेस करेंगे थोड़ा सा एंड फिर इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए ये मोटा हो गया। तो इस तरह से आप कहीं पर भी बना सकते हैं। नाउ नेक्स्ट क्या है, आ, ये तो अभी कर्व है, हमें इसको जनरेट करना है, मेस बनानी है इसकी, क्योंकि सब टूल में आप देखोगे तो ये सिंगल लेयर के ऊपर ही सारे बन रहे हैं, राइट। तो अगर हमने यहाँ पर ये पट्टा बना लिया है, लेट्स की ये पट्टा बना लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना है, तो क्या करना है, इसको अलग करना पड़ेगा। कैसे अलग होगा, तो सबसे पहले ये कर्व डिलीट करना है। कैसे, स्ट्रोक में जाना है, यहाँ पर कर्व फंक्शन के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट, इससे ये कर्व डिलीट हो गया। अब देखिए इसमें कर्व के थ्रू कोई भी चेंज नहीं कर सकते आप, राइट, क्योंकि कर्व डिलीट हो गया है। अब क्या कर सकते हैं, ये सिंगल लेयर में ये दोनों ही ऑब्जेक्ट पड़े हैं, तो देखिए रेस्ट ऑफ द मॉडल जो डॉग का है ये मास्क में है, ब्लैक कलर दिखाई दे रहा है, एंड ये अनमास्क एरिया है। तो मास्क और अनमास्क दो है, तो हम यहाँ चलते हैं, यहाँ पर हमारे पास split का ऑप्शन आ रहा है। आप देखोगे यहाँ split unmask and split mask के दो ऑप्शन आ रहे हैं। आप किसी भी ऑब्जेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दोनों लेयर अलग मिल जाएगी। अभी आपको इस पट्टे पे काम करना है, रिंग पे, तो आप यहाँ पर आके काम कर सकते हैं। क्या काम करना है, तो हम कंट्रोल शिफ्ट एफ कर से करते हैं एंड कंट्रोल डी करते हैं। कंट्रोल डी से इसकी जो मैसेज है वो बढ़ जाएगी। शिफ्ट एफ से ये जो लाइनें आ रही थी वो हम ख़त्म कर रहे हैं। ना इस पर अगर आपको कोई डिज़ाइन डालना है तो आप डाल सकते हो। उसके लिए आपको स्टैंडर्ड ब्रश पे फिर से आना पड़ेगा एंड यहाँ पर आपको ड्रैग पे क्लिक करना है और यहाँ से कोई भी अल्फ़ा ले सकते हैं। लेट्स के हम यहाँ पर ये अल्फ़ा लगाना चाहते हैं, स्टार वाला। ब्रश का साइज़ एस से हम थोड़ा छोटा करेंगे और अल्फ़ा को यहाँ से ड्रैग करके ऐसे कर देंगे। तो आप ये स्कल्प्ट कर रहे हैं, लेकिन जो ये स्ट्रैप बना है ये आपका ट्यूब ब्रश के थ्रू बना हुआ है, कुछ इस टाइप से। तो आप धीरे धीरे करके आप यहाँ पर थोड़ा सा और थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। आप इसको आराम से बैठ के करना, जो भी अल्फ़ा लेना है, जो भी डिज़ाइन डालना है वो डिज़ाइन आप सिलेक्ट करना। कहाँ से करना है वो आपको हमने अभी बताया है। आप यहाँ अल्फ़ा में जा सकते हैं, जो भी डिज़ाइन आपको लगता है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लें।
ठीक है, एफ प्रेस करते हैं तो ये देखिए हमारा डिज़ाइन बन गया है। थोड़ा सा क्लोज करते हैं इसको, तो आप देखोगे बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन यहाँ पर बना है। तो इस तरह से हम curve tube brush का यूज़ कर सकते हैं और हम कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए ब्रशेस के साथ में, कुछ नए टेक्निक के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और कमेंट करना है कि किसी टॉपिक पे आपको वीडियो अगर बनवाना होगा तो। Thank you.